जी अभी इन्होंने एक प्रश्ण पूछ लिया है अभी चर्चा हो रही थे गा इसनान की तो इन्होंने पूछ लिया कि गरम पानी का इसनान या थेंडे पानी का इसनान आईरोवेट में बहुत इसपश्टता से लिखा गया है कि गरम पानी से कभी भी इसनान नहीं करना चाहिए गरम पानी पीना चाहिए इसनान में हमेशा ठंडा पानी ही रखना चाहिए ठंडे पानी से मतलब जो सामान ने तापमान का पानी है वही पानी से इसनान करना अच्छा होता है और अगर आपको कोई बहुत बड़ी मजबूरी है, मान लिजे आपको जवर होए, जवर मने फीवर है, बुखार है, बहुत तेज बुखार है, और आप नहाना चाहते हों, तो ऐसी इस्थती में गरम पानी उप्योग कर सकते हैं, अगर स्वस्थ है शरी, तो बिल्कुल भी गरम पानी से मत नहीं है, नहीं तो बीमारी आएगी, और आईवरेट में बहुत सकती के साथ एक सूत्र लिखा गया है, बागवट्य सहिता में, कि सिर के ऊपर गरम पानी अगर आपने डाला, तो तयार रहिए, 123 रोग आपकी जिन्दगी में आएगे, सिर के ऊपर अगर ग और शारीरिक रोग भी उप सकती, इसलिए सिर के ऊपर तभी भी गरम पानी मत डाले, वैसे तो गरम पानी से नहाई है, बत में आपसे कैसा, लेकिन आपका दिल नहीं मानता, शरीर नहीं मानता, आदत बुरी पढ़ गई है, महराश्र के लोगों को ये बहुत बुरी आदत गरमी में भी गरम पानी से नहाँ है, तो अगर आदत बुरी पढ़ गई है, शरीर को लग गया है इसका, तो आप ऐसा करिए कि गरम पानी शरीर के किसी बें अंग पर डालिये, सिर को बचाईए कम से कर, सिर को डालने के लिए ठंदा ही पानी रखिए, साधरान पानी, सिर और आख ये दोनों गरम पानी से बचने चाहिए, क्यों बचने चाहिए, कारण में बता देता हूं, ये सिर और आख दोनों जो है ना कफ का इस्थान है, हमारे शरीर में तीन दोश होते है ना, वाट, पित और कफ, तो ये जो सिर है, सिर, यहां सबसे ज़्यादा कफ रहता और कफ और गरम पानी की खतरनाथ दुश्मनी अगर गरम पानी दें तो कफ और तेजी से बगता इसलिए सिर और आख दोनों को गरम पानी से बचाना चाहिए आखों को कभी भी धोना हो तो ठंडे पानी से ही धोईए सिर को कभी भी धोना हो तो ठंडे पानी से ही धोईए आदत पढ़ जाएगी जी ठंड काल में ठंड काल में भी आप कोशिश ये करिए कि बहुत गरम पानी ना रहे कोमट पानी रहे हलका गरम पानी रहे गुंगुना पानी रहे बहुत गरम पानी उस समय भी अच्छा नहीं है शरीर के लिए पानी का ठंडी से कोई संबन नहीं आपके दिमाग में बहुत बड़ी गैर समझ है वो ये कि ठंड पानी से नहाएंगे तो सर्दी हो जाएगी सर्दी का पानी से कोई रिष्टा नहीं है सर्दी का रिष्टा पोट से है पोट खराब होगा तो जरूर सर्दी होगी जिनको संडा साफ नहीं होती बार-बार जिनको कोश्ट बद्दता रहती है मल बद्दता रहती है कबजियत रहती है उनको ही सर्दी सबसे ज़ादा होती है पानी का सर्दी से कोई संबंद नहीं है इस बात को दिमाग से निकाल दीजे कि ठंडे पानी से नहाने से सर्दी होती है बिल्कुल नहीं होती सर्दी उनको होती है जिनको पोट साफ नहीं होता उनी को सर्दी होती ये उनके लिए है जिनको शरीर में कोई भयंकर दर्द है अगर शरीर में आपको muscles pain है वो तरह के pain होते हैं एक तो bones में हैं, हड्डियों में और दूसरा माशपेशियों माशपेशियों का अगर कोई भेंकर दर्द है तो ठंडे गरम पानी से नहने पर बहुत आराम मिलेगा एक बार ठंडा पानी डालिए फिर गरम पानी, फिर ठंडा फिर गरम तो माशपेशियों का दर्द आपका कतम हो जाएगा लेकिन अगर स्वस्थ हैं आप तो ऐसा मत करीए खाली ठंडे से नहाना की